हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक और फैंटेसी प्रीव्यू में। मुकाबला है इंडिया एंड ऑस्ट्रेलिया के बीच। इफेक्टिवली ये सेकंड ओडीआई का प्रीव्यू है, बट जो सेकंड एंड थर्ड ओडीआई के पिचेस एंड ट्रैक स्टेडियम्स जो भी अवेलेबल होंगे काफी सिमिलर इन नेचर होंगे। तो जो अब मैं इनपुट्स दूंगा आपको थ्रू this preview, आप एक्चुअली ये दोनों गेम्स में यूज कर सकते हो। एंड इस गेम में मेरा फोकस ज्यादा होगा जीएल्स की तरफ। इस काफी फ्लैट ट्रैक में यहाँ पे एक्सपेक्ट कर रहा हूँ जो भी हमने देखा इन द पास्ट. तो पिच को हम आगे डिस्कस करेंगे। मेरा विन प्रेडिक्शन इस मुकाबले के लिए I think India should be able to win, but मेरे हिसाब से एक जो चीज टॉस बहुत इंपॉर्टेंट होगी इस गेम में, एज जो टीम पहले बैटिंग करती है यहाँ पे वैसे उन्हें काफी फेवर्स मिलते हैं। तो होलकर क्रिकेट स्टेडियम में होगा ये मुकाबला इंदौर में। Regular 60% plus 40% SL, but GL focus पे खास ध्यान रखना। हम साथ में कोशिश करेंगे कुछ टीम्स भी साथ में हम बनाएं इसी प्रीव्यू में। स्मॉल लीग MyMaster11 पे एंड मिनी जीएल्स Dream11 और MyFab11 के ऐप्स के लिंक्स है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। टेलीग्राम एंड Twitter पे जुड़ना मत भूलिएगा, जो भी फाइनल टीम्स अपडेट सब कुछ है वो आपको वहीं पे मिलेंगी। At the rate fantasycricpro on Twitter and same handle on Telegram. ध्यान रखिएगा 6400 सब्सक्राइबर्स है टेलीग्राम पे, एक दो फेक चैनल्स है जिनके ज्यादा सब्सक्राइबर्स है, वहां मत जुड़िएगा, यही चैनल पे जुड़िएगा। तो ये है जहां आपको फाइनल इनपुट्स मिलेंगे। And remember to like, comment, share and subscribe. अगर आपको कंटेंट पसंद आया तो अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करेगा। And just for fun remember to predict in the comments आपको क्या लगता है कितने रन बनाएंगे आज मिचेल मार्श, एज ऐसे टाइप के प्लेयर है कि अपने दिन पे टीम को अकेले गेम में लेके आ सकते हैं। तो अब चलते हैं आज के स्क्वाड न्यूज की तरफ। Glenn Maxwell and Mitchell Starc mostly वापस रूल आउट हो गए, ये हमने सुना था आफ्टर द प्रीवियस गेम का प्रेस कॉन्फ्रेंस। मिचेल स्टार्क पे वो अब तक 50-50 थे, मे भी खेल जाए, बट मोस्टली उनका खेलना यहाँ पे अनलाइकली है। एज फार एज इंडिया की बात हो, पॉसिबल है कि वो कुछ बॉलर्स को रोटेट करे। हमने देखा था in between spells in Mohali, Shami and Thakur दोनों थोड़ा थक गए थे वहां पे, काफी हीट थी, तो पॉसिबल है कि कुछ पेसर्स को रोटेट किया जाए स्पेशली फॉर इंडिया, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो ये squad news and weather report की बात करें, 30 to 40% chance of rain, थोड़े इंटरप्शंस पॉसिबल है आफ्टरनून में, बट uh, इतना हाई चांस नहीं है, तो hopefully we should have a full game, as उसके अराउंड जो चांस है वो एब्सोल्युटली जीरो है। तो ये आज की वेदर रिपोर्ट। पिच रिपोर्ट, ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट इस स्पेसिफिक गेम का वो है कि इस पिच पे क्या होगा। पहले आप ग्राउंड डायमेंशंस देखो तो 55-56 मीटर्स है स्ट्रेट एक साइड आपको दिख रहा है। स्क्वायर बाउंड्रीज भी 60 एंड 63 मीटर्स ही है। अब आपको थोड़ा पीछे ले जाता हूँ आपकी मेमोरी में, साउथ अफ्रीका वर्सेस इंडिया का टी ट्वेंटी हुआ था यहाँ पे कुछ ही महीनों पहले, एंड वहां पे साउथ अफ्रीका ने पहले आके 200 प्लस मार दिया था। सेकेंड इनिंग्स में आके लोअर ऑर्डर में दिनेश कार्तिक ने कुछ रन किए थे, बट क्योंकि इतना प्रेशर था इंडिया पे उस चेज में, वो चेज हम कंप्लीट नहीं कर पाए एंड केशव महाराज ने कुछ विकेट्स लिए थे वहां पे आके।
तो ऐसे टाइप का ट्रैक है जहाँ पे जो टीम पहले बैटिंग करती है वो एक अच्छा स्कोर रैक अप करती है। ये हमने लिस्टे गेम्स में भी देखा है, यहाँ पे लिस्टे में यहाँ पे 350, 380 ऐसे टाइप के स्कोर्स भी क्रॉस हुए हैं। तो एकदम एक बेल्टर है एंड सिर्फ थोड़ा सा टर्न का फैक्टर हो सकता है सेकंड इनिंग्स में, उसके अलावा कोई भी अलग उम्मीद नहीं है मेरे पास। यहाँ पे आप पिच की फोटो भी देख सकते हो, जो शीन देख रहे हो ये शीन उन्हीं ट्रैक्स पे होता है जहाँ पे ट्रैक बिल्कुल ही फ्लैट रहता है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि a game that should be very very good for run scoring and वही हिसाब से बनाएंगे हमारी आज। अब टीम से पहले जैसे मैंने कहा मेरी फोकस इस प्रीव्यू में दो जगह पे होगी। एक तो ये जो जीएल आपको दिख रही है बहुत बड़ी जीएल है, बट यहाँ पे एक प्रॉब्लम है, 1 करोड़ प्लस लोगों के साथ आप कम्पीट कर रहे हो, तो वाइल प्राइजेस बहुत ज्यादा है। आई थिंक ऐसे गेम में आप जा सकते हो विद लॉट मोर टीम्स, तो 20 टीम्स यहाँ पे बना के ऐसी जीएल में आप कम्पीट कर सकते हो। एंड दूसरी जीएल जो है ये है, इस जीएल पे आपका ध्यान और भी होना चाहिए एज यहाँ पे आप सिर्फ 15,000 लोगों के साथ कम्पीट कर रहे हो, वाइल प्राइस पूल छोटा है। फर्स्ट सेकंड प्राइस जो है वहाँ पे अभी भी बहुत अच्छा है, फोर्थ फिफ्थ प्राइस तक अच्छे प्राइजेस है। एंड यहाँ पे क्योंकि आप सिर्फ 15,000 लोगों के साथ कम्पीट कर रहे हो, याद रखिएगा कि जो मे बी आपके Dream11 में टॉप 200 पे वो टीम आएगी एंड आपको 1000-2000 दे जाएगी, यहाँ पे वो फर्स्ट प्राइज वाली टीम हो सकती है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा। मेरे हिसाब से आपको दोनों ऐप्स पे खेलना चाहिए इस गेम में, दोनों जगह आप टीम बनाओ। एंड यहाँ पे जब आप टीम बनाओगे आपका 5% बोनस भी यूज हो जाएगा जब आप साइन अप करोगे with the link in the description. 25 teams आप बना सकते हो यहाँ पे। तो स्टार्ट करेंगे कीपिंग सेक्शन से। पहले मैं बनाऊंगा बेस टीम एंड फिर बेस टीम के बाद हम डिस्कस करेंगे कि क्या सिनेरियोज में आप कौन से प्लेयर्स को ले सकते हो। तो केएल राहुल है यहाँ पे पहले पिक, और इसलिए जॉश इंग्लिस, ईशान किशन ठीक ठाक पिक्स है। ईशान अगर फ्लैट ट्रैक है तो पहली बैटिंग में कंसिडर करूंगा, सेम फॉर जॉश। बैटिंग की बात करें तो शुभमन गिल, डेविड वार्नर, अभी भी डेविड वार्नर पे मैं थोड़ा सा 50-50 हूँ क्योंकि लास्ट इनिंग्स में वापस उन्होंने एक अर्ली चांस दिया था। आप साउथ अफ्रीका के स्कोर्स देखो, वहां पे भी उनका एक एक कैच अर्ली ड्रॉप हुआ एंड फिर जाके वो स्कोर बना है। यहाँ पे भी शार्दुल के सामने वो ड्रॉप हो गए थे। तो ये नसीब का पल्ला कब तक इनके फेवर में चलेगा इसके बारे में हम बात नहीं, कुछ प्रिडिक्ट नहीं कर सकते। स्टीवन स्मिथ एक बहुत अच्छी पिक, जीएल में आप किस सिनेरियो में ड्रॉप कर सकते हो वो आगे डिस्कस करूंगा मैं। एंड मिचेल मार्श, अब मिचेल मार्श ने जैसे मैंने कहा था स्टार्ट ऑफ द सीरीज कहा था कि बॉलिंग करेंगे, बट पहले गेम में उन्होंने बॉलिंग बिल्कुल नहीं की। लास्ट गेम में इसलिए छोड़ा था, मुझे एक्सपेक्टेशन थी कि शामी के सामने कुछ मूवमेंट हो। यहाँ पे एकदम टॉस डिपेंडेंट पिक रहेंगे मेरे लिए मोस्टली दोनों सिनेरियोज में। इस पिच पे तो मैं इन्हें पकड़ के चलूंगा। उसके अलावा Surya Kumar Yadav, Shreyas Iyer batting first very good picks. Manas को मैं डिस्कस करूंगा आगे जीएल में। फिर बात करें ऑलराउंडर्स की, यहाँ पे रविंद्र जडेजा एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड पिक है। सेकंड बॉलिंग में तो डेफिनेटली मेरी टीम में रहेंगे। फर्स्ट बॉलिंग में क्या करना है ये होगा एक जीएल इनपुट आपके लिए। एज पिच थोड़ी फ्लैट है, मैंने आपको पहले गेम में भी कहा था कि जब फ्लैट ट्रैक्स होती है तो Ashwin Jadeja while bowling first इनको आप खेल के निकाल सकते हो।
उसके अलावा स्टोइनिस एंड ग्रीन वापस दोनों स्ट्रेट फॉरवर्ड पिक्स है। स्टोइनिस एंड ग्रीन का जो रोल है इस टीम में, हमें पता है कि छह से सात ओवर्स करेंगे, नीचे डाउन दी ऑर्डर आके पच्चीस तीस आपको मार के देंगे, तो जो सेफ चॉइसेस हैं इनसे ज्यादा कोई नहीं है, स्पेशली कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। Maxwell unavailable, Matthew Short, I think उनकी बॉलिंग काफी अंडररेटेड थी। जो स्पेल डाला इन्होंने in the last game, I think इन्होंने विकेट्स नहीं लिए तो लोग उन पे नजर नहीं बना के रखेंगे, बट एक्चुअली जिन्होंने रन्स बचाए फ्रॉम वन एंड वो थे मैथ्यू शॉर्ट एंड जैम्पा ने दूसरे एंड से आके विकेट्स लिए। तो अगर सेकंड बॉलिंग करते हैं बिल्कुल कंसिडर करूंगा इन्हें। शामी, बुमराह वापस स्ट्रेट फॉरवर्ड पिक्स है एंड मैं अभी के लिए यहाँ पे जाऊंगा विद जैम्पा। अगर सेकंड बॉलिंग करते हैं, अगर ऑस्ट्रेलिया पहले बॉलिंग करती है तो मैं जाऊंगा पैट कमिंस के साथ, एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड स्विच है। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो यहाँ पे अभी के लिए जैसे मैंने कहा कि इवन दो मे बी आपको लगे कि फॉर्म थोड़ा अप एंड डाउन है, बट जैसा रोल है प्लेयर्स का एंड जितनी अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है, कोई भी ज्यादा अच्छा नहीं है than Green and Marcus Stoinis. In fact GL में भी कहूंगा कि आप बहुत टीम्स में इन्हें ट्राई कर सकते हो, एज जो रोल ये निभाएंगे I don't think कोई ज्यादा प्लेयर्स निभाएंगे। तो ये रही हमारी बेस टीम। अब देखते हैं हम कौन से प्लेयर्स को पिक कर सकते हैं कौन से सिनेरियोज में। तो स्टार्ट करेंगे कीपिंग सेक्शन से। जॉश इंग्लिस अगर पहले बैटिंग करते हैं कुछ टीम्स में ट्राई कर सकते हो, ज्यादा कीन नहीं हूं मैं ऑन हिम एज राहुल का फॉर्म अच्छा है एंड कीपिंग सेक्शन में at least two out of three games मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि ड्रीम टीम कीपर होंगे राहुल, इवन दो इंग्लिस ने लास्ट गेम में अच्छा किया था। किशान बैटिंग फर्स्ट आप कुछ टीम्स में ट्राई कर सकते हो। बैटिंग सेक्शन में ऋतुराज गायकवाड़, वापस Gaikwad below I think below twenty if I am not wrong, but एक अर्ली स्कोर पे वापस ये भी ड्रॉप हुए थे। बैटिंग फर्स्ट अगेन बिल्कुल ट्राई करना। बैटिंग सेकंड में अगर आपको लग रहा है कि 350 380 वाली पिच है वापस, तो फिर इन पे चांस ले सकते हो, क्योंकि फिर आप ऑस्ट्रेलिया के कुछ पेसर्स वो केस में रैक अप कर सकते हो। सूर्य कुमार यादव, श्रेयस अय्यर, I think ये सूर्य कुमार यादव वा-, वापस ऐसे प्लेयर हैं कि जीएल में आप दोनों इनिंग्स में ट्राई कर सकते हो, एज अगर अंडर प्रेशर जल्दी विकेट्स भी गिरे तो ये आके कमाल कर सकते हैं। एंड यहाँ पे क्योंकि स्क्वायर एंड स्ट्रेट एक जो साइड है बहुत ज्यादा शॉर्ट है, इनका काम वहां पे बन सकता है। Shreyas Iyer I think batting first में इन्हें मैं ट्राई करूंगा। बैटिंग सेकंड एज इनको अभी तक उतना गेम टाइम नहीं मिला है। एंड एक बात याद रखिएगा कि एक रेगुलर लॉजिक होता है, जब आप पहले बैटिंग करते हो you play the ball more on its merit, जब आप सेकंड बैटिंग करते हो आपके ऊपर स्कोर का भी प्रेशर होता है। एंड जैसे हम हैं वैसे वही ग्यारह प्लेयर हैं फील्ड पे, ह्यूमन एरर सबसे होता है। एंड जब आपको अंडर प्रेशर थोड़ा एक्स्ट्रा होते हो तो वो गलती होने का चांस थोड़ा ज्यादा एक्स्ट्रा वहां पे हो जाता है। एंड हेंस मैंने कहा Shreyas Iyer while batting first. Tilak Varma अगर खेलते हैं बहुत ही कंसिडरेबल चॉइस है। एक और बात याद रखिए कि इंडिया लास्ट गेम में सिर्फ सिक्स बॉलर्स के साथ उतरा था, तो अगर तिलक वर्मा यहाँ पे खेलते हैं तो सिक्स बॉलर बन के आएंगे इंडिया के लिए।
उसके अलावा अश्विन बॉलिंग सेकंड, जडेजा की मैंने बात की कि बॉलिंग फर्स्ट में इन्हें मैं क्यों छोड़ सकता हूँ, क्योंकि अगर पिच थोड़ी प्लासिड है, थोड़ी फ्लैट ट्रैक है, तो फिर वो हिसाब से इनको ऑस्ट्रेलिया खेल के निकाल सकती है। एंड क्योंकि शॉर्ट स्क्वायर बाउंड्रीज बहुत शॉर्ट है, उनको वहां पे कैपिटलाइज भी किया जा सकता है, हिट अराउंड हो सकते हैं थोड़े बहुत। ये एंड अश्विन दोनों का ये थ्रेट है। बट दूसरी तरफ जब ये सेकेंड इनिंग्स में आएंगे तो पूरी तरह से पाला वहां पे रिवर्स हो जाएगा, क्योंकि फिर क्या होगा कि जब अंडर प्रेशर आप डाल रहे हो एंड सामने वाली टीम 380 चेस कर रहे हैं, चाहे ये 70-80 रन भी खा ले, फिर भी दो विकेट्स आपको देके जा सकते हैं। इस बात का ध्यान रखिएगा। I think Stoinis and Green मेरे टीम में होंगे irrespective bowling first bowling second, maybe captain vice captain में ऑब्वियसली स्विचेस होंगे in GL, but I think team में अगर मैं कहूँ कि कुछ प्लेयर्स हैं जिन्हें आपको टीम में हर सिनेरियो में रखना चाहिए, उन प्लेयर्स को मैं अभी मार्क कर लेता हूँ। स्टीव स्मिथ को भी मुझे डिस्कस करना था। अब एक और बात ध्यान में रखनी चाहिए कि स्टीव स्मिथ, मानस, शुभमन गिल, ये ऐसे टाइप के प्लेयर्स हैं कि जब आप 320, 330 ऐसे टाइप का स्कोर चेस कर रहे हो, तब इन्हें अपना समय भी मिलता है खेलने को एट द स्टार्ट, एंड फिर वो एंड में आके एक्सेलरेट भी कर जाते हैं। बट जब 350, 360, 370 ऐसे टाइप के स्कोर्स आप चेस कर रहे हो, तब आप पे प्रेशर ज्यादा है to go from the start, and तब ऐसे टाइप के प्लेयर्स को थोड़ी दिक्कतें आ सकती है, एज ये ऐसे प्लेयर्स हैं जिन्हें अपना समय लेना होता है एट द स्टार्ट एंड फिर वो एक्सेलरेट कर जाते हैं। वहां पे फेवर किसको होगा? सूर्य कुमार, श्रेयस, मिचेल मार्श, ऐसे टाइप के प्लेयर्स 350 प्लस के चेज में आपके काम में आ सकते हैं। बट वही तरफ आपका रिस्क आप तभी ले सकते हो जब सेकेंड इनिंग्स में गिल, स्टीव स्मिथ ऐसे टाइप के प्लेयर्स जब सेकेंड इनिंग्स में आके खेलें, तब अंडर प्रेशर जल्दी विकेट जा सकता है। इस बात का ध्यान रखिएगा। ऑब्वियसली ये सारी जो मैं डिस्कशंस कर रहा हूँ जीएल के पर्सपेक्टिव से ही है, बट आई थिंक आपको हेल्प कर सकती है। मैं आपको अभी भी कह रहा हूँ कि इस ऐप पे आप 20 टीम्स बना लीजिए, कल में भी कुछ कमाल यहाँ हो सकता है। तो जैसे मैंने कहा, मैं जाऊंगा with Mitchell Marsh in both scenario. Surya Kumar Yadav पे मैं काफी कीन हूँ, केएल राहुल पे मैं काफी कीन हूँ, and Jasprit Bumrah I think मेरे हिसाब से काम कर सकते हैं दोनों इनिंग्स में। तो ये जो छह प्लेयर्स हैं जीएल में, अगर आप सम, समझिए 20 या इस ऐप पे 25 टीम्स बना रहे हो, तो एटलीस्ट 10 टीम्स में ये छह प्लेयर्स साथ में एक टीम, छह आपके 10 से 12 टीम में होने चाहिए, एंड फिर आप बाकी 5 प्लेयर्स के आसपास इर्द गिर्द रोटेशंस कर सकते हो। तो ये मेरा थॉट प्रोसेस, जैसे मैंने कहा जीएल में you have to imagine and think to your best कि आप क्या कर सकते हो। अब बॉलर्स की तरफ चले, Pat Cummins, Adam Zampa. Pat Cummins पहले बॉलिंग करते हैं तो डेफिनेटली रहेंगे टीम में। सेकंड बॉलिंग करते हैं तो एक बात याद रखिएगा, ये ऐसे टाइप के बॉलर हैं जो नीचे आके हिटिंग भी कर सकते हैं। तो अगर आपको लग रहा है कि मे बी स्टार्ट में कुछ हेल्प हो एंड फिर लोअर ऑर्डर बैटर्स जैसे गेम आगे बढ़ता रहे वैसे बैटिंग के लिए बेहतर होगा ये ट्रैक, वो केस में आप पैट कमिंस को दोनों सिनेरियोज में ट्राई कर सकते हो। एंड वैसे भी हैं अच्छे प्लेयर, तो दोनों साइड पे आपको वैल्यू देके जा सकते हैं। एडम जैम्पा आई थिंक ऐसे ट्रैक पे अनलेस कल ऐसी पिच रिपोर्ट आती है कि बहुत स्लो ट्रैक है ऐसे कुछ, वो हिसाब से मे बी दोनों इनिंग्स में रहे, बट एल्स आई थिंक सिर्फ सेकंड इनिंग्स में ऐसे प्लेयर को मैं लूंगा, इस फर्स्ट इनिंग्स में ऐसे प्लेयर को खेल के निकाला जा सकता है। And knowing India I think करना तो वैसा ही चाहिए उन्हें। Sean Abbott I think more keen only while bowling first, bowling second में वापस अगर आपको लग रहा है 380 390 बनेंगे फिर ये आके फ्री विकेट्स ले जाएंगे तो अलग बात है, but else I think bowling first में ही ज्यादा कीन हूँ इन पे। प्रसिद्ध कृष्णा अगर खेलते हैं मैं बॉलिंग फर्स्ट में ट्राई करूंगा, same for Nathan Ellis. Josh Hazlewood के फिटनेस पे ज्यादा श्योर नहीं हूं मैं, बट आई थिंक उनका रिसेंट फॉर्म कुछ खास नहीं रहा है। तो आई थिंक आपको एक्सप्लेन कर चुका हूं मैं कि क्या सिनेरियो में आप कौन से प्लेयर्स को लेके जा सकते हो। याद रखिएगा कि क्योंकि ऐसे टाइप के ट्रैक पे सेकंड इनिंग्स में स्कोर्स बड़े बन सकते हैं, चेज भी हो सकता है, बट अनलाइकली। आप कितनी ही बार देख लेते हो कि 360 370 चेज हो जाए। तो ये जो सारी डिस्कशन मैंने की है ग्रैंड लीग के बेसिस पे, वो यही बेस पे की है कि इस ट्रैक पे 360 370 बन जाएगा। अगर आपको लग रहा है कि ये ट्रैक 310 320 वाला है तो वो केस में आप ना स्टीव स्मिथ को ड्रॉप करोगे ना शुभमन गिल को, एटलीस्ट मेजोरिटी टीम से तो नहीं करोगे, मे बी 2-3 टीम में कर लिया तो कर लिया, बट एल्स आई थिंक जो 6 प्लेयर्स मैंने आपको दिखाए बेस टीम में वो आपके होने चाहिए in at least 40 to 50% teams, and फिर आप बाकी टीम्स में कर सकते हो रोटेशन। तो समझिए ऑस्ट्रेलिया यहाँ पे करती है पहले बैटिंग, फिर भी मैं जाऊंगा विद केएल राहुल पहले बैटिंग में with Australia, David Warner, Steve Smith, Mitchell Marsh, ये तीनों एकदम क्रूशियल एंड नेसेसरी हैं। फिर इंडिया बैटिंग सेकंड, तो सूर्य कुमार यादव को मैं पिक करता हूँ। हम अज्यूम कर रहे हैं एक बड़ा चेज है तो वो वो हिसाब से आप शुभमन गिल को ड्रॉप कर सकते हो। अगर लो स्कोरिंग है तो फिर आप शुभमन गिल को पिक कर सकते हो। अब because we said Australia batting first, Jadeja पे रिस्क लिया जा सकता है, ग्रीन एंड स्टोइनिस को आप लेके जाओगे। मैथ्यू शॉर्ट एक 50-50 चॉइस है, मे बी आप कुछ टीम्स में ना ट्राई कर सकते हो। बॉलिंग फर्स्ट फिर भी शमी एंड बुमराह को ड्रॉप करना रिस्की है। शमी पे आप मे भी रिस्क ले सकते हो अगर पिच बहुत ज्यादा फ्लैट है एंड अगर स्टार्ट में कोई भी हेल्प नहीं हो। Adam Zampa definitely while bowling second for Australia and Pat Cummins एक सेफ चॉइस बन सकते हैं। एंड अगर आपको थोड़ा इंडिया फेवर में जाना है तो आप एक और इंडियन बैट्समैन को लेके जा सकते हो, बट मेरे हिसाब से ये होगी टीम अगर ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करती है, ये मैं बात कर रहा हूँ ग्रैंड लीग्स की। तो ये हुई ऑस्ट्रेलिया की बात। अब कर लेते हैं अगर इंडिया पहले बैटिंग करती है, केएल राहुल फिर भी टीम में रहेंगे। अब अगर मैं यहाँ पे जॉश एंड ईशान को बेस GL Team में ले रहा नहीं ले रहा हूँ, इसका ये मतलब नहीं कि आप कोई भी टीम में मत ट्राई करिएगा, आप आगे अपने टीम्स में उन्हें ट्राई कर सकते हो।
यहाँ पे आप जाओगे विद शुभमन गिल। अब क्योंकि हमें पता है डेविड वार्नर का फॉर्म 50-50, क्या उन पे रिस्क लिया जा सकता है इन जीएल? आई थिंक आप ले सकते हो डेफिनेटली। ऋतुराज डेफिनेटली रहेंगे मेरे टीम में। Mitchell Marsh even in batting second as under pressure भी ये रन मार सकते हैं। उसके अलावा सूर्य कुमार यादव एंड श्रेयस अय्यर पे भी आप रिस्क ले सकते हो इन बैटिंग फर्स्ट। फिर क्योंकि इंडिया सेकंड बॉलिंग करी, आप जडेजा को नहीं छोड़ोगे उस सिचुएशन में, ना छोड़ोगे स्टोइनिस या ग्रीन को। आई थिंक स्टोइनिस और ग्रीन पे काफी फोकस कर चुका हूं मैं। एंड फिर Shami and Bumrah to round up the team. So if India bowl second, आपको डेफिनेटली इनको लेना है। अब एक रोटेशन क्या कर सकते हो आप यहाँ पे, वो होगा शमी एंड कमिंस के बीच। एज आपको पता है कि अगर शमी को खेल के निकाला जाता है, यहाँ उन्हें रन पड़ जाते हैं, तो कमिंस फिर भी आपको बैट एंड बॉल दोनों से थोड़ी बहुत वैल्यू दे सकते हैं। And on the same end in the batting section, अगर आपको लग रहा है अपफ्रंट थोड़ी सी भी हेल्प हो, तो फिर आप ऋतुराज गायकवाड़ को निकाल के यहाँ पे शॉन एबट जैसे प्लेयर को ट्राई कर सकते हो। तो ये थोड़े बहुत रोटेशंस जो आप ट्राई कर सकते हो। ऑब्वियसली जीएल में आप सिर्फ एक या दो टीम के साथ नहीं जाओगे, आप थोड़े बहुत वेरिएशंस बिल्कुल ट्राई करोगे। एंड कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो आई थिंक बैटिंग सेक्शन से आप ट्राई कर सकते हो, वो भी मैं डिस्कस कर लूंगा आगे। बट इंश्योर कि आप ये जीएल ज्वाइन करें डेफिनेटली। जैसे आपको दिख रहा है यहाँ पे बोनस कैश भी बिल्कुल यूजेबल है, तो डेफिनेटली ये लीग्स ज्वाइन करेगा विद योर फुल 25 टीम्स। तो ये रही मेरी बेस टीम की डिस्कशन। अब चलते हैं आज के Grand League Options की तरफ, कौन से पिक्स हैं एंड कौन से ड्रॉप्स हैं। हाई सिलेक्ट ड्रॉप रिस्क बॉम्ब, जैसे मैं कह चुका हूँ, अगर फ्लैट ट्रैक है तो Shami on that same nature deck एक हाई रिस्क ड्रॉप हो सकते हैं। Same for Jadeja. Low select dark horse picks, batters जो पहले बैटिंग कर रहे हैं, जैसे मैंने जब टीम बनाई आपको दिखाया, बैटर्स जो नेचुरली अटैकिंग है। नेचुरली अटैकिंग कौन सा बैटर है? सूर्य कुमार यादव, मिचेल मार्श, ऐसे टाइप के बैटर्स जो है नेचुरली अटैकिंग है। वाइल जो नेचुरली अपना समय लेके खेलते हैं वो है गिल, स्टीव स्मिथ, ऐसे टाइप के प्लेयर्स। तो ऑब्वियसली ये रिस्क बन जाता है, एज नेचुरली अटैकिंग का ये भी मतलब है कि जल्दी आउट होने का चांस भी ज्यादा है। बट जीएल आप बिना रिस्क लिए कभी कभार ही जीत पाओगे, या तो आपका लक बहुत अच्छा होना चाहिए। GL captaincy vice captaincy choices, bowling first Abbott and Cummins I think अच्छी चॉइसेस हैं, तो आपको सेकंड इनिंग्स में बैट के साथ भी वैल्यू दे सकते हैं। Bowling second which also means batting first, Mitchell Marsh and Surya Kumar Yadav, क्यों मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, एंड सूटेबल इन बोथ। अब चाहे ये ट्रैक फ्लैट भी हो एंड समझिए सेकंड इनिंग्स में गिल या स्टीव स्मिथ भी आते हैं बैटिंग करने, फिर भी वो 20-25 तो मार के ही जाएंगे, एज हमें पता है कि बहुत ही ये फ्लैट ट्रैक हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो वो हिसाब से टॉप ऑर्डर बैटर्स फिर भी एक अच्छी पिक हो सकते हैं। एंड सेफ्टी में मैंने जैसे आपको बताया suitable in both Green and Stoinis. तो ये डेफिनेटली मेरा ओपिनियन, आप अपने हिसाब से रोटेशन कर सकते हो, चीजें चेंज कर सकते हो, बट आई थिंक ये दोनों जो गेम्स है, second ODI and third ODI, इन पे मैं एक सिमिलर गेम ट्रैजेक्टरी एक्सपेक्ट कर रहा हूँ about 345 350 kind of score वाले गेम्स एंड फिर एक pressure chase sort of game, यहाँ एक गेम में चेज हो या तो कोलैप्स हो जाए, एंड वही सिनेरियो से आप अपनी सारी टीम्स बनाओगे। यही है मेरा एक्सपेक्टेशन। बाकी तो आई थिंक पिच रिपोर्ट देखना बहुत ज़रूरी होगा प्री पोस्ट प्री द टॉस या पोस्ट द टॉस जब भी वो दिखाया जाए। इंश्योर कि आप सब MyMaster11 पे साइन अप करें। FCP एक्सक्लूसिव ऑफर्स आ रहे हैं वहाँ पे काफ़ी सारे। फर्स्ट न्यू यूजर्स को मिलेगा वहाँ पे 20% रियल कैश एंड आपको मिलेगा 5% रियल कैश इवन इफ आप ओल्ड यूजर हो। आपके डिपॉजिट्स पे also a chance to win an iPhone 15। So ensure कि आप वो चांस ना मिस करें। अब चलते हैं आज के Exchange22 पिक्स की। तो बात करते हैं Exchange22 पिक्स की। इंडियन साइड की बात करें तो यहाँ पे आपके पास जो पिक्स है, मोहम्मद सिराज अगर खेलते हैं पहली या सेकंड बॉलिंग दोनों सिनेरियोज में ट्राई कर सकते हो। 47 प्लस प्लेटफॉर्म फीस के साथ 49 पे आपको मिल रहे हैं, तो 3 विकेट्स मिलेंगे, आपका प्रॉफिट होगा, 2 पे आपकी रिकवरी होगी। उसके बाद है यहाँ पे मुझे सूर्य कुमार यादव एक ठीक ठाक पिक लग रहे हैं, जिस टाइप का ट्रैक है काम पे आ सकते हैं। एंड रविचंद्रन अश्विन अगर सेकंड बॉलिंग करते हैं। ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो Adam Zampa bowling second at 44, जैसा उनका फॉर्म है 2 विकेट्स तो वो लेके ही जाएंगे ऐसा लग रहा है। शॉन एबट आई थिंक एक वैल्यूएबल पिक है, एज आपको अगर एक विकेट एंड 20 रन निकाल के दे, इवन दो यहाँ पे बैटिंग काफी लो कर रहे हैं, बट ये ऐसे टाइप का गेम है जहाँ मोस्टली सबकी बैटिंग आनी ही चाहिए, स्पेशली सेकंड इनिंग्स में, तो शॉन एबट एक अच्छे खासे पिक यहाँ पे बन सकते हैं। उसके अलावा मिचेल मार्श, अगर कोई कंफर्मेशन आती है कि वो बॉलिंग करेंगे तो फिर आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। Mitchell Starc obviously no confirmation on play. Marcus Stoinis at 48 definitely कुछ शेयर्स आप ट्राई कर सकते हो, एज इनके 5 से 6 ओवर आने चाहिए, प्लस 20-25 रन इनसे भी आने चाहिए। तो ये मेरे Exchange22 पिक्स, इंश्योर कि आप सब साइन अप कर ले with the link in the description of this video. जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए। Thank you so much for all your support and just for fun remember to predict in the comments आपको लग, क्या लगता है कितने रन बनाएंगे आज मिचेल मार्श। जल्दी मिलेंगे। Thank you so much for all your support.